इलेवन सच है तो दिखेगा नमस्कार मैं हो गंगेश गुंजन 2020 में आप से हमारी ये पहली मुलाकात है नया वर्ष आप सब को बहुत बहुत बबारक हो स्यासत की खास्यत है इसमें एक्षन होता है और सस्पेंस साथ में चलता रहता है एक्षन के साथ सस्पेंस थ्रिलर कई बार नया नया कई नय गुल खिलाते हैं कई नया आस्पेक्ट निकल कर सामने आता है आज समझने की कोशिश करेंगे कि इस बार के सस्पेंस में क्या नया है और क्या नया होने से यह सस्पेंस खत्म हो जाएगा जारकंड की सियासत फिलाल एक सस्पेंस फिल्म की तरह हो गई है फिल्म का सस्पेंस तो फिर भी खत्म हो जाता है पर यहां का सियासे सस्पेंस अभी खत्म होता नहीं दिख रहा जारखंट के सियासी सस्पेंस पर पहले एक रिपोर्ट देखते हैं और फिर इस पर हम अपने रिपोर्टर्स के साथ चर्चा करेंगे सियासत एक ऐसी फिल्म है जिसका सस्पेंस हमेशा जिन्दा रहता है और अगर जारखन की सियासत हो तो सस्पेंस तो इसका सबसे एहम कैरेक्टर होता है अब जब सरकार नई बनी मुख्य मंतरी के साथ तीन मंतरियों ने शपत ली पर अब भी सस्पेंस चारी है मंतरी परिशत कैसा होगा? मंतरी मंडल में कौन कौन होगा? श्वेद पत्र में क्या होने वाला है? विपक्ष के नेता कौन होगे? बीजे पीकर नया प्रदेश दक्ष कौन होगा? ये सवाल ऐसे है जिनके जवाब फिलहाल सिर्फ समय के पास है शोयद पत्र को लेकर तो अब सियासत भी शुरू हो गई है पूरे राजी की जंगता को उनके पापों से अग्दत करवाईगी राजी के हालात के विशे में लोगों को जानकारी देंगे तो उसके बाद फिर सदन में किस मुझ के साथ वो सामने आएंगे ये बहुत बरी समस् है उनके लिए और इसलिए अब अब से वह बहाना बनाना शुरू करें देखा होगा कि हम अभी पिछली सरकार के जो काम काज है उसके लिए हम स्वेट पत्र ला रहे हैं लेकिन हमारी जो प्रात्मिक्ताएं हैं जो हमारे संकल्पत्र में जो उसमें हम लोगों ने जो घोसन को प्रात्मिक्ता के अधार पर सरकार उसको लागू करने का काम करेंगी हमान स्वेट पत्र जारी करें लाल पत्र जारी करें पीला करें काला करें हरा करें यह तो उनका अधिकार है वो कर सकते हैं इसमें किसी को क्या पत्ती भी नहीं होनी चाहिए इतना ही नहीं यह तो सरक इस पर भी है कि विपक्ष का नेता कौन होगा सबसे बड़ी विपक्षी पार्टी का प्रदेश अदेश कौन होगा इन बातों पर अब तो जे में भी चुटकी लेने लगा है कि वार में तो हमने पढ़ा कि कोई नेता बनने को तयार नहीं है तो ऐसा कभी होता है कि किसी भी लुक्तांतिक व्यवस्था में सदन यदि रखित हुआ है तो सदन का नेता यदि है तो विपक्ष का भी नेता होना चाहिए और यह समयधानिक जरूरी बात है इस सियासी सस्पेंस का दियेंज कब होगा ये तो पता नहीं परितना जरूर है कि सस्पेंस के एंटरटेन्मेंट में कोई कमी नहीं है बीरो रिपोर्ट निउस अलेवन भारत जब सस्पेंस अधिक गहरा हो तो समझने के लिए जिस दर्बार में जाया जाता है वह आप और हम सभी जाते हैं वह है उपर वाले के दर्बार देखें मुख्यमंत्री आज वहां इस करण से नहीं कहें वह सपरिवार पहुंचे छिनमस्तिके के दर्बार में पूजा सा परिवार हाजरी देने पहुंचे मा के चर्णों में शीष जुगाया और मा से ना सिर्फ अपने और अपने परिवार के लिए बलकि पूरे जारखंड के लिए आशिरवाद मांगा पर्देश में सुक्सांति सम्विंधी बनी रहे मादाजी को लिए नया साल मुबा रखो शोप के लिए और हैमन जी को क्या आशिरवाद देंगे मा और बेटा का जो आशिरवाद है वो किसी बताना की ज़रूत नहीं और अभी से कि कलपना जी आज यहां मंदिर में पहुंची और कुल देवी आप पहले भी आते रहे हैं मुकमंत्री जी को नया जिम्मवारी भी मिला आपकी बहुत बड़ी भूमिका होगी अर्धांगनी कनाती जिस तरीके से हर एक पति की पत्नी की पत्नी की होती है पती की तरफ जिम् जिम्यदारी मिली है वो अच्छे से निभाय जैसे पहले निभाते थे बहुत बड़ियां कल्पना जी ने काया कि सबकी अपनी अपनी जिम्मवारी है और उसी जिम्मवारी का निर्वाहन भी कर रहे हैं और सब लोग एक एक कर उसकुद इस वक्त अब जैसे की देख सकते हैं ना करने के बाद निकल चुके हैं हेमन जी ने बहुत हेमन जी आसिरवाद आशिरवाद राज के लिए पूरे परिवार के लिए राज की जनता के लिए जन्मानस के लिए परिवार के लिए और सुक और सम्रिधू जो की बाते होती है और इसा भाद देख सकते हैं कि पूरे परिवार के साथ एमन जी यहां पूजा हर्शना की है यहां क्लपनी बहुमिका को अदा करेंगे और यहां जो पुरोहीत हैं उनके द्वारा पूजा अर्चना के बाद ये तस्वीर आप देख सकते हैं पूरे परिवार के साथ इस वक्त मत्था टेका पूजा अर्चना की पहले से भी अगर हम कहें वो आते रहे हैं पूरा परिवार यहां आता रहा है और आज फिर से यहाँ पर हैमन्द सोरेंट शीबू सोरेंट पूरे परिवार के साथ पहुंचे थे अब पूजा अर्चना के बाद की अगर हम बात करें जो प्रशाद उन्होंने लिया है पूजा अर्चना की है और सबसे अच्छी बात जो कल्पना सोरेंट ने कहा कि परिवार के एक सदस की जिस तरह से भूमिका होती है उस पूरी सभी भूमिका को अदा की जाएगी ताकि मुख्य मंत्री का जो दाई तो मिला है हमन सोरेंट उसका निर्भान सई तरीके से सई दिशा की ओर कर सके इससे पहले नजरप्पा पहुँचने पर मुख्यमंत्री हेमन सुरेन को प्रसाशन की ओर से गार्ड ओफ ओनर दिया गया जिसके बाद हेमन सुरेन सरनास्थल पहुँचे जहां मौजूद पाहन ने पारंपरिक रिती के हिसाब से उनसे पूजा अर्शना करवाई सरनास्थल पर मुख्यमंत्री हेमन सुरेन की मौजूदगी से वहां के लोग भी काफे खुश नजर आए यहां पूजा के बाद हेमन सुरेन माचिन मस्तिका के दर्बार में हाजरी लगाने पहुचे आगी की राह का सफर तै करने का नेने लिया आजसा परिवार हम यहां पर माता के चर्नों पर आये हैं है ताकि हमें सकति परदान करे और हम के जिस तरिके से मा का असिरवाद के अपने भक्तों पर होता है राज की सरकार की विन टज़ये इस राज के हर जन्मानस के उपर रहे हमात के कंदों पर ही वो जमधारी है जो ज हारकन के आगे की दिशा और दशा दोनों तैय करेगा और ऐसे में इश्वर का आशीश उन्हें कदम कदम पर मजबूती प्रतान करेगा निव्ज लमन भारत के लिए रजरप्पा से अबिनाश कुमार की निफोंग्ड तो यह रजरप्पा की तस्विरें आप देख रहे हैं जहां आज हिमंन सुरें पहुंचे और सब परिवार पहुंचकर उन्हेंने पूजा अरचना की और वहां की तस्विरें आप देख रहे हैं हमारे रिपोर्टर अविनाश ने वहां बाचीत भी की वो बाचीत भी आपने सुनी यह स्यासत से अलग हट कर हम कह सकते हैं यह जो तस्विरें आप देख रहे हैं वो स्यासत से अलग हट कर हैं इस्विश्च पृदेश की सियासत में यह सुस्पेंस तो खत्म हो गया, किस अधा किसी होगी, मुख्यमंतरी कौन होगे, यह सुस्पेंस खत्म हो चुका, हमानसरें मुख्यमंतरी बन चुके हैं, उनके साथ तीन और मंतरियों ने शपत ले ली हैं, तब अब सस्पेंस किन पर है प्रतम द्रिश्टिया वह यह है कि cabinet के बाकी मंत्री कौन होंगे उनके नाम क्या है क्या हो सकते हैं दुसरा श्वेत पत्र की चर्चा हो रहे ही कि श्वेत पत्र जारी करेंगे हमन्त सुरेन जो पिछले सरकार के काम काज को लेकर होगा बड़ा प्रश्ञिये है कि श्वेत पत्र किस specific area के लिए है यह अभी तक सपष्ट नहीं है तो श्वेत पत्र को लेकर एक suspense है विपकषी खेमे की बात करें तो विपकशी खेमा में लगभग सारे खेमे सारे तंबव उजड़ चुके हैं आजसू में सिर्फ दो विधायक बचे हैं और हम कह सकते हैं कि सबसे खराब दोर से आजसू गुजर रही है बीजेपी 25 सीटों के साथ विधान सभा में मौजूद है विपक्ष के बता और एक बड़ी ताकत जरूर है लेकिन उसने सत्ता गवाई है और इस नाते मनुबल टूटा हुआ है उसका तो ऐसे में विपक्ष का नेता कौन होगा ये एक बड़ा सवाल होगा सबसे पहले शानवाज अख्तर के पास चलते हैं कॉंग्रेस का रियले से मौजूद है वो शानवाज अब एक बड़ा सवाल है कॉंग्रेस सेग्मेंट से दो मंत्री बन चुके हैं हम कह रहे हैं कि अलग-अलग सस्पेंस इस प्रदेश में भी काइम है कम से कम सियासी सस्प सबस is ग्रड़ा सब्सक्राइब काल adjustments चिसको आम कहा सकते हैं उसमें एक बड़ा सस्पेंस है कि cabinet के बाकी के मंत्री कौन होंगे है हलागि की फार्मुला तह है पांच मंत्री बनने हैं कॉंग्रेस से ये जानकारी है तो बाकी के तीन मंत्री कौन होंगे उनका कंबिनेशन क्या होगा और किस तरह से आप देख रहे हैं कैबिनेट विस्तार को उसमें नामों को लेकर कितना बड़ा सिस्पेंस है देखे चुनौती बड़ी है क्योंके कांग्रेस ने इतनी बड़ी जीत की कलपना नहीं की थी और इतने बड़ा जीत करके लोग आए हैं और सबकी सब कई लोग सेकंड टाइमर भी है अगर हम बात कर लें तो बन्ना गुपता फिर लगातार तो नहीं लेकिन पहले रह चुके थे बीच में हार गए थे फिर उनकी रिपिटेशन है और जातिगत अगर आधार पर देखें तो उनका भी क्लेम बनता है और अंबा प्रशाद का भी क्लेम बनता है अंबा प्रशाद ने भी बहुत ही चैलेंजिंग जीत दर्ज की है ममता देवी ने भी बहुत ही चैलेंजिंग वैक्ति को हराया है आज सुके बहुत ही पावरफुल परतियाशी को हराया है तो ये तीन नाम में से कोई एक नाम आप मान के चले की सेलेक्ट होंगे क्योंकि अमबा परशाद भी वैस जाती से आती है बन्ना गुपता भी वैस समुदाय से आते हैं हो सकता है कि महिलाओं में किसी एक चेहरों को पसंद करना हो तो दीपी का पांडे का भी नाम बहुत तेजी से आगे चल रहा है क्योंकि अगरी जाती से बिलॉंग करती है जो एक जमाने में कांग्रेस का परागत वोटर हुआ करता था जो बात में भारती जन्तापाटी की तरफ मुड़ गया था अंबा प्रशाद बहुत पढ़ी लिखी है और राजीव गांधी ने भी उनकी प्रसंचा की है उन तक उनकी बात पहुँची है किस तरह से कठिन प्रस्थितियों में अपने पिता जी के जेल जाने के बाद माता जी के तड़ी पार होने के बाद उन्होंने अपनी जीत को स चलना चाहिए अब अगर विक्सल को गाड़ी पर थोड़ा सा गोर कर लें तो ये सेकंड टाइमर है वो भी लगा तार दूसरी बार जीत करके आए पिछली बार उपचनाव में जीते थे और बहुत ही सिंपल वैक्तित्व के धनी बहुत शो आफ नई डाउन टू अर्थ औ और इसाई समूदाए को रेपेजिंट करते हैं और खुद भी चर्च से रिलेटेड हैं फादर रह चुके हैं वो तो वो उनका भी कलेम बनता है उनकी भी खाहिश है कि उनकी समूदाए को और ये उनकी खाहिश के ज़ादा कॉंगरेस इस मामले में काफी माहिर है इसको ले इस कारिकरम में तो रौश्णी मिल सकती है हमें जी आप कमलेज जी अभी जो हम बातचीत कर रहे थे वो जो तीन बर्त खाली है तीन बर्त खाली है कॉंग्रेस कोटे से भरे जाने हैं इसको लेकर किया मंधन चल रहा है इंटर्णल फर्मूला क्या यह इस संबंद में हमारे ज देश के इंचार जाएं आर्पिएंशिंग सहाइब यही आलाकमान से बात करके सारे समिकरन को देखते हुए सारे प्रबंडल और सब्सक्राइब के भावनाओं को रखते हुए वे लोग उनकी छमता और दक्षता को देखते हुए संगठन के हीत में वे लोग अपना नीर् अधिबासियों के सबसे बड़े चेहरे हैं हमारे पर देश में ड़क्टर रामे से रूराम जो केंद्र में मंतिर राज चुके हैं आधिवासी कोटा भर गया अब तो हमारा कहना आधिवासी कोटा भरने का नहीं है महिलाओं की बारी है महिला भी अपने आप में एक अलग काटेग्री होती है सबसे ज्यादा महिलाएं इस विधान सभा में कॉंग्रेस से ही चुन के आई हैं चार महिलाएं एक संथाल पढ़ना से और एक जो हैं हमारे ये उत्री छोटनागपूर से हमारे दो हैं और तीसरी चोथी महिला तीन महिलाएं है ये चार महिलाएं खड़े हुई थी लेकिन तीन महिलाएं हैं और तीनों महिलाएं एक संथाल पढ़ना से हैं और दो उत्री चोटनापूर से एक बज समाज से आती हैं और एक कुडमी समाज से आती हैं और दोनों का अपना अपना विशेस महत्त है उन्होंने विप्रित परिस्थितियों में एक दिपिका पांडे जी भी हाँ दिपिका पांडे उए संधारपना से आती हैं वह भी हमारे लब्द परतिश्थित कॉंग्रेस के नेता ओद बिहारी सिंग की बहु है पुतो हु है त कॉंग्रेस में उनका भी काफी जोगदान है और एक समाज को हमारे कूडमी समाज का भी पूरे जारखन में मतलब एक अच्छा मेसेज देने के लिए भी मतलब यह पार्टी हाई कमान सोच सकती है कि करिब 35 अई से विधान सवाच छेत्र हैं जहां हमारे समाज की बहुलता ह तो इस तरह से तीनों का अलग-अलग है कॉंग्रेस में दिफिका पांडे का भी काफी जोगदान है जुआ राजनीती से लेकर अब तक और उहां से अकेली महिला जीत के संथालपना से आई हैं हमारे रामगर से भी इन्होंने एक 34 साल के किला को 1985 के बाद बज़वना सर्म से और बर्कागाउं से भी अंबा देवी ने बहुत रेकर्ड मोटो से अपनी दीश हासिल किया है इसलिए यह सारा तय आला कमान करेंगे और इसके लिए हमारे प्रभारी जी यहां करिब दो महिना तक रह करके जिस तरह चुनाव का संचालन किया और सभी जित दिलाने का ए इसाई समूद आए बिलकुल डारिक्ट आप बने रही है उनके साथ हम फिर आपके पास आ रहे हैं इस समीकरन को समझेंगे चुकि महलाओं को स्थान देना बहुत जरूरी है जिस तरह से वह बता रहे हैं महलाओं का एक स्थान है और जो हम देख रहे हैं उसमें तीन सीट अभी और खाली है या हम कह सकते हैं तो इसमें किस तरह से वह बटवारा होगा ये समझेंगे आप से एक छोटा से ब्रेक लेते हैं ब्रेक के बाद हम जब लौटेंगे तो हम सत्तापक्ष की भी चर्चा करेंगे कि मंत्रीपद की होड में कौन-कौन लोग हैं और इसके अल प्रेक के बाद आपका स्वागत है हमारे साथ अब राकेश जोड़ चुके है जो जेमेम का पकश रखेंगे और राजेश बताएंगे कि बीजेपी में क्या कुछ हल चल है लेकिन इससे पहला हम एक बार कॉंग्रेस कारेले चलेंगे जहां शानवाज मौजूद है और वो बातचित कर रहे हैं हम उसे समझने की कोशिश करेंगे कि बर्थ बहुत कम बच जीत कर रहे हैं तो ऐसे में और भी बहुत सेलेक्शन टफ हो जाता है क्योंकि पिपका पाड़ी तो आप समझी रहे हैं कि वह है कि उसे महिला चुनना होगा तो देखना पड़ेगा कि क्या करना ला है तो देख्सता प्रादी से लेना है तो बन्ना गुपता को लेना जरूरी होगा यादव समुदाय से भी एक कंडिडेट अकेला जीत करके आए हैं और काफी पावरफुल कंडिडेट थे जो बीजेपी में चले गए कॉंग्रेस तो वहाँ एक चैलेंज है कि वहाँ पर कॉंग्रेस को अपना फिर एक इस्ट्रा एक बहुत गोर करने की बात है विक्सल कुंगाडी की भी उमीदें हैं कि इनको मंत्री मंडल में जगा मिले फिर कमले जी सरू बरू होते हैं तफ है सेलेक्शन करना आसान नहीं होगा और जब तीन नहीं चार-पांच कंटेंडर्स होंगे तो फिर क्या क किया जाएगा कि पैमाना क्या हो सकता है देखिए हमारे आलाकमान सारे चीजों पर गोर करते हैं वह जिस तरह टिकट बित्रन में पूरी सुझबुच के साथ हमारे 31 जगह पर टिकट उन लोगोंने बित्रन किया उसी तरह ये मंत्री मंडल के गठन में भी जो हमारे विधा एक जीत करके आए हैं और हमारी महिला विधायक जीत करके आई है मैं ने सूरुं में किए चार जीत के आई है और सबसे ज्यादा ये बिधानसभा में कॉंघरे स्पांडी से यह चारह आई है चारू दख्ष में सामिल होने से राज को फाइदा होगा संगठन को फाइदा होगा राज हित में हमारे आला कमान इन सारे बिंदों पर विचार करते हैं जिसमें हमारे CLP लीडर हमारे परदेश अध्धक्ष और हमारे परभारी सब मिल करके आला कमान से बात करते हैं और उसके बाद इसका चैन होता है हमारे पलामु प्रमंडल से भी हमारे एक मान्य बिधायक जीते हुए है रामचंदर सिंग जी वो भी पहले भी बिधायक थे तो इस तरह से पूरे प्रमंडल और पूरे जार्खन को देखते हुए और जार्खन के संगठन और ये जार्खन के हीद को देखते हुए कि ये आला कमान विचार करेगा इसमें हमारे जैसे कार्ज करता हों कि किस तरह कोई भागी ना है गंकेश जी एक नया नाम इन्होंने जोड़ा है रामचंदर सिंग पलामू से हैं और अगर उस छेत्र पे कॉंग्रेस को आगे भी कामियाभी चाहिए तो रामचंदर सिंग को इग्नोर करना मुश्किल पड़ेगा अब रासावार चार मही लाएं हैं वहां सेलेक्शन के प्र रही है सरकार गठन के बाद से वह है कि श्वेत्पत्र लाएगी सरकार वह श्वेत्पत्र पिछले सरकार के कामकाज पर होगी वह से होगा यह श्वेत्पत्र दरसल क्या किसे क्या बताना चाहता है श्वेत्पत्र में ऐसा क्या होगा वह सरकार क्या बताना चाहती इसको ले पहले अगर आप देखे होंगे चीजों को गंगेज जी तो लगातार जारकन मुक्ती मूर्चा जो है वो हमला वर रही है पिछले सरकार को लेकर कि सरकार ने फिजूल खर्ची काफी किया है परचार परचार के माद्यम से जनता की गाड़ी कमाई को सरकार ने बेवजा लगाय है तो इस तरह के आरोप लगातार जारकन मुक्ती मूर्चा के तरब से लगते रहें अब काल रहा है उस कारकाल में जनता की गाड़ी कमाई का किस प्रकार प्रियोग हुआ है यह तमाम चीजे पब्लिक डोमेन में आनी चाहिए उनको लगता है कि मोमेंटम जारकंड के नाव पर एक बड़ी लूट हुई है वो चीजे पब्लिक डोमेन में आनी चाहिए परचार रोडिंग्स बैनर के माद्यम से जिस तरीके से सरकार ने लोगों के पैसे को टेक्स जो पेर से उनके पैसे का जिस तरीके से इस्तिमाल किया है वो चीजे पब्लिक डूमेन में आने चाहिए इन तमाम चीजों को लेकर जो मौझूदा सरकार है वो पिछली सरकार के खिलाप को लेकर जो प्रकिरिया है जो कवायद है वो शुरू भी हो चुकी है तो अब इंतिजार है कि सरकार को वो स्वेट पत्र क्या होगा उसमें क्या चीजे रखी जाएंगी और ज्यारकर मुक्ति मुच्चा के तरफ से यह भी दावे किया जा रहे है गंगेश जी कि इस का जो प्रवाधान होता है उसे भी दिलाने का काम करेगी तो जारकर मुक्ति मुर्चा हो यह उनकी सरकार हो एक तरीके से पूरी तयारी कर चुकी है पिछली सरकार को लेकर कि सरकार ने अनवस्षक रूप से जो पैसे खर्च किये हैं जहां जरूरत नहीं थी उन पैसों का ह हिसाब सरकार को देना होगा और उसी पैसे के हिसाब को लेकर मौजूदा सरकार जो है पिछली सरकार के खिलाब एक स्वेत्व पत्र जारी करने जारी यह गांगे जी यह वजा नहीं हो सकती है राकेश अगर सरकार को लगता है कहीं कोई गरबड़ी है वो जांच का देश द करने के लिए है कि अभी वस्तु इस्तिति क्या है उसको शायद जीमम एक्स्पोज करना चाहता है कि जो जो दावेत है उससे उलट अभी की तस्वीर है शायद सरकार अगर कारवाई करना चाहे तो उसे रोकने वाला कोई नहीं है विपक्ष भी नहीं रोक सकता है अगर सरक पुर्वाग्रह से ग्रसित नहीं रहेगी सरकार हिमन सोरेन ने जैसे ही वो शपत ग्रहन के पहले ही उन्होंने इस पश्ट किया था अखबारों की सुरख्यां बनी थी कि कुछ पुर्वाग्रह से ग्रसित नहीं होगी सरकार एक बड़ा मुद्दा यह है और दूसरा जब हैं तो यह बताते हैं कि पहले आप पुरवर्ती जो सरकार की गरवणियां हैं उसको एक्सपोज करना चाहते हैं उसको सामने लाना खाली है सरकारी एजएसियों के जो रिपोर्ट आए है घंगेश जी उसमें भी साफ तवर पर यह कहा गया है कि सरकार का खाजाना है खाली है तो उसी को कहीं ले कहीं जो मौझूदा सरकार है वो पबलिक में लाना चाहती है बताना चाहती है कि सरकार ने किस तरीके से आपके आपके जो टैक्स पेर थे आपने जो टैक्स दिया उस पैसे का किस तरीके से दुरुपयोग हुआ और आज इस्तिति यह है कि नई सरकार के लिए खाजाना खाली है तो यह एक मैसेज देने की कोशिस की जानी है सरकार मौझूदा सरकार के तरफ से और यही एक बड़ी वज़ा है पत्र को लेकर जी राकिश राजिश क्या इसका मतलब यह माना जाए कि आने वाले कुछ दिन शायद जारखंड के लिए टफ हैं सरकार और थोड़े मुश्किल दोर से प्रदेश की जनता को गुजरना पड़ेगा शायद यह करने के लिए सरकार पहले पूरवर्ती कारनामे जो हैं जो भी सरकार ने काम किये हैं पूरवर्ती सरकार ने जो भी काम किये और जो इस सरकार मानते हैं कि घलत काम किये उसको एक्सपोज करना चाहते है ताकि वो जब आगे कोई मेजर्स उठाए कुछ इसको सुधारने के कदम उठाए और इसे जो आस्विधा हो तो वह बतायक साब यह पुरवर्ति सरकार ने घलत किया था इसलिए हम यह मेजर्स उठा रहे हैं सुधारवादी मेजर्स उठा रहे हैं यह है इसका मकसद राजेश तो उसी बात से यह बात आगे निकली है कि पूरी एक स्फेथ पत्र जारी किया जाएगा कि ताकि जो खजाने की इस्थिति है वो क्या है जनता भी जाने कि एक a शीज की शलिए जिक्र होता है कि कहां से पैसा कितना आया अगर हम खजाने की बात कर रहे तो वैसे पत्र अन्य विश्यों पर फिल जारी हो सकता है लेकिन खजाने के बात करें तो यह कहां से कितने पैसे आते हैं और क्या खर्च हुए किन मद में खर्च किये गए और क्या ये खर्च आर्थिक रुप से स्टेट के स्थिति क्या है वो बताने की एक कवायद है एक दूसरा कि पूरवर्ती जो काम हुए चुकिस सरकार ने अभी तक सपश्ट नहीं किया है किसी सिर्फ आ ये एक संकेत देना चाहती है कि आने वाले कुछ दिनों तक थोड़ी अस्विधा शायद जारकंड को जेनने पड़े जारकंड की जनता को चुकिस्वेद पत्र का उद्देश अगर सरकार ये चाहती कि जो घलत हुआ है उस पर कारवाई हो तो उसके लिए श्वेद पत्र पर पिछली सरकार की नीतियों की आलोचना करना और अपनी जो नई नीवीची है संभावित नीथी उसका परचार प्रसार करना यही विपक्ष का काम होता है और जब विपक्ष को मौका मिल जाता है जनता भरोशा करके उसको एक चांस दे देती है तो फिर एक सिस्थी बदल जाते है às अब एक एक मील का पत्थर सेट करती है कोई भी सरकार आती है चाहे वो पिछली रगवर सरकार ही क्यों नहों उसने भी कोशिश यही कियोगे बहले ही शोच पत्र ना लाया हो उसने लेकिन उन्होंने भी यह जरूर कहा होगा कि यहां हमें इस पॉजिशन से राज्य मिला है इस पॉज साना मकसद होता है इसलिए बार-बार हेमन सोरें घोशनाओं पर घोशना करते जाएं यह इससे बेहतर था कि वह एक बार शोयद पत्र ले आएं उन्होंने कहा दिया कि हम जो है जितने भी वेकैंसी भर देंगे पांच लाख लोगों को रोजगार देंगे आप अगर राज डियू रहने पर केई बार रिपोर्ट की है मुं जहां तक मुझे पता है कि जहारखन का यह पूरा का पूरा बजट है वह 42 Uhr के आसपास का है पर मत और उसमें बाइस सो क्रोड के आसपास सीधे सीधे सेलरी में निकल जाते हैं बाकी चीजें हैं बैट जो बैक लोन्स हैं जारगंड पर 19 साल में हर सरकार ने कुछ-कुछ लोन्स लिये हैं उसको चुकाना पड़ता है उसके बाद उस सब चीजें अगर हो जाती हैं तो ज्यादा से ज्यादा एक हजार करोड नौसा करोड आटसा करोड इससे ज्यादा कभी रगवर सरकार में भी नहीं रहा है विकास के कामों के लिए, सडकों के लिए, पुल के लिए, पुलिया के लिए, नहीं वो जनाओं के लिए तो ये बहुत अच्छी स्टिटीव तो फिलहाल है नहीं सरकार की बारवार इसका जिक्र हो रहा है कि खजाने में पैसे नहीं है, और यहां से हमन्त को शुरुआत करनी है और हमन्त भी पहले राज सरकार चला चुके हैं इसलिए वो बहतर जानते हैं कि उनको इन सब कामों के लिए रिसूर्सेश चाहिए पिछले कई महिनों से जी एस्टी का भी शेयर नहीं मिला है किसी भी स्टेट को नहीं मिला, जारकन को भी नहीं मिला है और कई लोग लुभावन यहां पर योजनाये चल रही है एक रुपे में महिलाओं की रिजिस्टी हो रही है अब तक 4500 कोड़ो रुपे इस पे खर्च हो चुका है दूसरा सोई गैस की उज़वला योजना चल रही है इस पे भी अच्छा खासा खर्च हो चुका है बाकी में मिल है, कॉंट्रेक्ट लेबर की पेमेंट है यह सारी चीज़े हैं, सारी चीज़े चल रही है तो यह सारी चीज़ें आगे कंटिन्यू करें इसके लिए आप कुछी चीज़ें बंद भी करना चाहेगा चलिए कई बिरोधा भासी बाते हैं एक चोटा सा ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद जब लौटेंगे शानवास कर रहे हैं और इस तरह की मीडिया रिपोर्ट्स आई है कि जाना खाली है लोगों को सैलरी देने तक के पैसे नहीं है फिर पांच लाख रोजगार एक साल में क्रेट करना है उनकी सैलरी कैसे होगी स्टेट क्या इसके लिए जरूरत है शेद पत्र की ये जानना जरूरी है और अगर शेद पत्र जारी हो जाएगा इससे आर्थिक स्थिती में सुधार तो नहीं होने वाला फिर वो कमिया जोंके त्यों खड़ी रहेंगी उन कमियों को कैसे पूरा करेगी सरकार ये जानना बहुत जरूरी है छोटे से ब्रेक के बाद हम फिर लोटेंगे और इसे बुद्धे पर चर्चा करेंगे ब्रेक के बाद आपका स्वागत है सियासात और सस्पेंस के चर्चाम कर रहे है हम बता रहे है कि कैबिनेट में और कौन-कौन से मंतरी शामिल होंगे ये सस्पेंस का विशह है हम बता रहे है कि शोईत पत्र में को लाने के पीछे मकसद क्या है असली वज़ा क्या है अगर इसको हम ढूंडने के कोशिश करें तो वहाँ भी एक suspense दिखेगा विपक्ष का नेता कौन होगा वहाँ भी एक suspense दिखेगा और बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष कौन होगे अगले वहाँ भी एक suspense आपको दिखेगा लेकिन अभी हम चर्चा कर रहे हैं श्वेत पत्र पे श्वेत पत्र लाने के पीछे सरकार दरसल करना क्या चाहती है श्वेत पत्र की जरुरत क्यों है यह समझने की कोशिश कर रहे हैं हमारे साथ राकेश मौजूद हैं राजेश मौजूद हैं और शहनवाज हमारे समधाता आप तिनों मौजूद हैं राकेश के पास एक ब पाया है कि किन-किन मुद्दों पर स्वेद्पत्र किंद्रित होगा ले खास्तोर पर जो जो लग रहा है गंगेजी आर्थिक मुर्चे पर ही कहीं न कहीं यह पूरा स्वेद्पत्र जो हो है वो रहेगा कोशिश यही की जा ही है मौजुदा सरकार के द्वारा जो पिछली सरकार का जो बजट था उस बजट में किसमत में कितने पैसे खर्च हुए कहां बहुत जरूरी था कहां फिजूल खर्ची हुई इन तमाम इसे उको लेकर यह स्वेद्पत्र जारी किया जाना है खासतर पर जो मीडिया रिपोर्ट है और जो विवीछ एजंस्ट का पिछली सरकार ने तरीके से खाजाना खाली करके बहुत कुछ करने के लिए तो लेकिन हमारे पास खाजाना खाली है पिछली सरकार ने तमाम चीजे जो आपके टैक्स के मादियम से जो पैसे जमे हुए वो बिल्कुल फिजूल खर्ची के तौर पर अननेसेसरी चीजों के तौर पर सरकार ने खर्चा किया और आज जब हमारे हाथ में सत्ता आई है और हम करना चाहते हैं हमारे पास वीजन है और उस दिसा में हमने पहली कैबिनेट में ही कई तरीके के संकेत भी दिये हैं कि हमारी सरकार काम करना चाहती है लेकिन खजाना खाली है तो ये एक मैसेज भी देने की कोशिस कहीं न कहीं पिछली सरकार ने हमें यही सौगार दे के छोड़ा है तो यहां से कैसे सूरू करें इसके लिए भी वह चाते हैं कि लोगों के बीच में हम चीजों को लेकर जाएं चलिए अपेक्षाओं शानवाज में आपके पास आ रहा हूं अपेक्षाओं और घोष्णाओं का जो बोज है मौजुदा सरकार पर चुकि आप चुनाव में गये हैं आपने हर तरह की घोष्णा की है और लोगों के बीच में एक अपेक्षाओं के हम कह सकते हैं लहर पर आप सवार हैं ऐसे में वह अपेक्षाओं कैसे पूरी होंगी या उसमें जो दोईरी होगी वो किस हद तक ये बताने की एक कोशिश है शोयत पत्र में या आपको लगता है कि शोयत पत्र का वास्तविक एजेंडा क्या है क्यों लाने के पीछे वास्तविक मकसद सरकार कैसे इसको हल बताएगी देखें शोयत पत्र अभी नहीं आता लेकिन बराबर अख़बारों में निकल रहा है कि ख़जाना खाली है और ये योजनाय बंद हो जाएगी मैं एक छोटी सी योजना का जिक्र करता हूँ बात समझाने और समझने में बहुत आसानी हो जाएगी रजिस्ट्री आफिसेज में अभी बेपना भीड उमर पड़ी है एक रुपे में महिलाओं की रजिस्ट्री जो की जो इसकीम रगवरदास जी ने लाउंच की थी उसका लाब उठाने के लिए क्योंके बार बार खजाना खाली है खजाना खाली है इस अफवा से सारे लोग डर गए हैं जिनके अल्मोस्ट अब मकान फ्लैट कम्प्रीट होने वाले हैं बहुत दिनों से रिजिस्ट्री की प्लानिंग नहीं की तो अब सोच रहे हैं कि क्यों ना एक अच्छे खासी पैसे और रकम बचा ली जाए और रजिस्ट्री के लिए सब लोग दोड़ रहे हैं दोड़ रहे हैं कि कभी भी खजाना खाली के चकर में नई सरकार की नई कैबिनिट ये फैसला न कर ले कि ये एक रुपे में पचास खाली है या नहीं हो सकता है खजाना खाली ना हो पूरी तरह से ये भी बताना वो जरूरी समझते हैं कि नहीं ऐसी को भाय बयावा इस्तिती नहीं है हाँ अब रहा सवाल फिजूल खर्ची एक अलग एक आस्पेक्ट होता है किसी भी सरकार के एकस्पेंडिचर का जो रिज समीट हुए जो मेगा शोज हुए आपको याद होगा कौशल विकास भी एक अलग डिपार्टमेंट है कौशल विकास नाम की डिपार्टमेंट में भी बहुत जबर्दस्त गड़वडियों की शिकायते हैं मनसोर जी के पास हैं जो अक्सर जिक्र करते रहते हैं कि जरूरी है क्या गहर जरूरी है यह वो चाहते हैं कि जनता तैक करें और यह यथा इस्तिति क्या है शुएत पत्र से अपने आप पता चल जाएगा कि मोमेंटम जारकेंड में कितने पैसे खर्च किये गए उसका आउटकम क्या आया यह जनता जान लेगी क्योंकि जब जब तो आज से नहीं होगा वो उस तारीक से होगा जिस तारीक को मुहेमन सोरेण ने रगवरदास जी को सत्ता सोपी थी दो हजार पंद्रह इसी नौंबर महीने से किसी तारीक से जारी होगा सिवासी सवाल उठता है बहुत साफ है कि जनता ने रगवरदास के सरकार के काम काज को नकार दिया वो आप मोमिंटम जहरकंड में हाथी उडाने की बात कहें जो भी बात कहें आप वो तमाम चीजों को सरकार कहती रही कि हमने अच्छा किया जाहे कौशल विकास की बात हो चाहे कुछ और भी मुद्दे हो, जनता ने उससे नकार दिया, फिर जनता को इससे बताने की जरुरत क्यों है राकेश, इन्सिकरिटी कहा है? राकेश आप तक आवाज जा रही है? शायद राकेश तक आवाज नहीं पहुँच रही है. बरहाल इन मुद्दों से थोड़ा अलग हटके अब जरा बीजेपी का रुफ करते हैं, राजेश वहाँ मौजूद हैं, बीजेपी देखते हैं, राजेश सरकार की और सस्पेंस पर बात हो गई, बीजेपी और सस्पेंस तो अभी और गहरा है, बीजेपी अब तक ये नहीं तैकर पाई है कि विपक्ष का नेता कौन होगा, कौन है जो इस सरकार के सामने तनकर खड़ा होगा, वो चेहरा कौन सा होगा, इसको लेकर विजेपी पूरी तरह से हम कह सकते हैं, असमंजज की स्थिति में हैं, क्या वज़ा दिखती हैं आपको? तो जो जमीनी हकीकत से ये लोग वाकिफ नहीं थे और जिस कारण से हार हुई, और ये हार के कारण निरासा है, हतासा है, और यही वज़ा है कि अब पाटी को ये चिंतन करना पड़ रहा है कि नेता प्रतिपक्ष के लिए कौन सा समीकरन और कौन सा चेहरा सुटेबुल उन्होंने कहा कि नेता प्रतिपक्ष भोसित होना जरूरी है, क्योंकि वही व्यधायक दल की बैठक मुलाता है, और सदर में क्या कुछ की रनीती बनती है, ये नेता ही करता है, दो विधायकों वाला भी कोई दल अगर है, तो उसके एक नेता दल के विधायक दल के नेता हो होते हैं तो निश्चित रूप से ये काम होना ही है लेकिन अस्पंजस की इस्तिति यह है कि पार्टी जिस प्रकार से डैमेज हुई है इस चुनाव में और कई कारण रहे हैं इसका एसेस्मेंट अभी फिलाहल नहीं हो पाया है दिल्ली से भी हमारे बात हुई थी तो उनका भ प्रतिपक्ष वो मुख्यमंत्री की बराबर का चहरा होना चाहिए जो की सवाल जवाब मुख्यमंत्री का नेता प्रतिपक्ष पूरे सदन में प्रतिपक्ष का नेता होता है चाहे जो भी दल उसके अधिन आते हों नापक्ष में जो भी दल आएंगे चाहे वो जो भी रहे वो उनका प्रतिनीदित करता उनकी बाते सदन में मानी जाती है अब बड़ा महत तो होता है तो ऐसे में कौन सा चेहरा अच्छा होगा और ये चेहरा मुखर भी होना चाहिए क्योंकि पाच साल का मामला है अभी से लेकर दो हजार चौबिस तक जब तक चुनाव नहीं होते है तक एक ऐसा चेहरा जो सरकार को टरा टर जवाब दे सदन में और सवालों के घेरे में सरकार को खड़ा करे इसलिए ऐसे चेहरे की तलास है इसी पर बंतन जा री है कई नाम है निलकर्ण सिंग मुंडा चुकि सिनियर है रगवर सरकार में ये सिनियर मिनिश्टर थे और चुकि पार्टी को ये लगता है कि आदिवासी चेहरा होना चाहिए ये आदिवासी 27-28 परतिशत है और अभी हाल के चुरों में आदिवासी समुदायस ने बीजेपी को क सफी निरास किया है इसलिए पार्टी या भी विचार करें की निलकर्ण सिंग मुंडा और कोचे मुंडा दो ही विदायक ऐसे में कि मढः पड़ते हैं वह सदन संस्दिय कारे मंतरी विम रह चुकित थोड़ा सब मुकर्ता उनमें लाने की जरूरत पड़े गी उनको अगर हिसाब से सेट किये जाने हैं पार्टी सबसे बड़ी पार्टी है इसलिए इसके हर एक कदब का एक अर्थ निकलेगा और कहीं न कहीं सत्ता पक्षभ बीजेपी को सवालों के घेरे में खड़ा करने की कोचिस करेगा अगर इसके कदम कहीं कोई तुरुटी पूल उठते हैं त छोटा सा ब्रेक लेते हैं आप तारीख क्या बता रहे थे आप एक बर बता दें उसको तारीख से सत्र शुरू होने वाला है उससे पहले एक बैठक होनी है और कोई ने कोई केंद्रिये नेता के नेत्रितु में ही यह बैठक बूलाई जाएगी वैसे अभी तारीख तैना है कि पास सारी को होगी बैठक लेकिन बिधायकों को बुलाया गया है वैसे वो सी ए ए के लिए एक बुलाई गया है बीजे पी की बिधायकों की तो हो सकता है कि उसी दिन केंद्रिय निता कोई आ जाए लेकिन अभी इसकी कोई जानकारी नहीं है चलिए बैठक होगी लेकिन ऐसे संभाव ना है ठीक है एक चोटा सा ब्रेक लेते हैं और फिर इस प्रोग्राम को समप करेंगे समझेंगे कि इस तमाम सस्पेंस कैसे खत्म होगे कि ब्रेक बाद आपका स्वागत है फानल कमेंट का टाइम है राकेश वारे साथ जुड़े में है राकेश का जैमिम अब यह स्पश्ट करने वाला है कि जो श्वेत पत्र है उसके वास्तविक मुद्दे क्या है दरसल इसके जरिये सरकार करना क्या चाहती है सरकार के तरफ से ऐसा कोई बयान आने की उमीद है अगले एक दो दिन में देखिए उमीद की जानी चाहिए गंगेश जी कि इस पर सरकार के तरफ से कोई ऑथेंटिक बयान आएगा कि वह स्वेत पत्र के माधियम से दरसल क्या चाहती क्या है क्या चीज़ों को एक्सपोज करना चाहती है और स्वेत पत्र किन किन बुंदूगों पर अधारित होगा इन तमाम चीज़ों के लिए थोड़ा इंतिजार करना होगा गंगेश जी लेकिन फिलहाल पार्टी के तरफ से जो बयान आ रहे हैं जो चीजे पार्टी के तरफ से निकल कर आ रही है उससे एक बात यही समझ में आ पर आए जाए लोगों को यह बताई जाए कि हमारे पास वीजन बड़ा है हम बहुत कुछ करना चाहते हैं किसानों के करजमाफी का सवाल हो या पीर कई भी भागों में पैमेंट का मसला हो तिन तमाम बीसायों को लेकर मौजूदा बताना चाहती है कि हम बहुत कुछ करना चाहती हैं लेकिन हमारे पास इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं हमारे पार सी सूर्सेज नहीं है और पिछली सरकार ने जो चीजें हमको दी हमको वहीं से आगे बढ़ना है गंगेश जी क्या मैं यह उमीद रखूं कि बीजेपी आप चुके समय बिल्कुल कम बचा है बीजेपी अ संगठन महमंत्री हैं धंपाल सिंग वो दिल्ली गए हुए थी वो लौट काये हैं वैसे सभी को टटोल रहें और विदायकों की राय एक बनाने की कोशिश होगी और विदायक दल का नेता पौन होगा यह तै होना है छे से आठ जनवरी तक विसे सत्र है उसमें एक नेता हो नहीं चाहिए अभी सिपी सिंग ने कहा कि यह बहुत जरूरी है इसलिए जल्द ही बैठक बलाए जाएगी मुझे लगता है कि कल तक में यह तारिक आगनी चाहिए चलिए शानवाज फाइनल कमेंट यह कि कॉंग्रिस की भूमिकाई श्वित पत्र को लाने में कहा जाता है कि कॉंग्रिस का भी अपना एक दबाव है क्या आपको लगता है इसाब हाँ जी बिलकुल यह यह सही राय और सही फैसला भी यही हो सकता है कि कोई भी विरासत यह कोई भी चीज़ आपको मिली है जिस पोजिशन ने मिली है आज़िटीज यह जनता को भी मालूब होना चाहिए क्योंकि अभी तो यह हनीमून पिरियड है लोग आ रहे हैं किताब भेट कर रहे हैं लोग मिल रहे हैं गले मिल रहे हैं तरह तरह की तारीफे हो रही है जब अख़वार और मीडिया क्रिटिकल अनलाइसिस करने लगेगा और जब सरकार आगे कदम बढ़ाना शुरू कर दे रहे हैं तो एक बजट की जरूवत होगी यह कार्योजना तयार करने की जरूवत होगी तो जाहिर है उससे पहले यह जंता को पता होना चाहिए कि इतने पैसे खजाने में मौझूद हैं पिछली सरकार ने यह चीज़ें बहुत अच्छी की हैं उसके खर्च बिलकुल या किसी चीज में अगर घपला और गोटाले का भी अगर कोई जिक्र आएगा कोई बात आ जाएगी तो उसको भी रिखांकित करके जनता के सामने कांग्रेस के लोग जेमेम के परवक्ता कांग्रेस के परवक्ता कोद मुक्मंत्री चले शर्वाज वक्ता आज इतना ही है यह सच है